तो hi guys welcome back to the channel और गाइस हम आ गए हैं वापस एक और अमेजिंग से वीडियो के साथ। और गाइस मुझे पता है आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि यार सिंक्रोम बैटल लाओ और बहुत लोगों ने तो ये तक बोला था कि यार इन दोनों का सिंक्रोम बैटल लाओ गाइस तो यस गाइस बहुत लोगों ने बोला था कि इफ्रित और सेलेमेंडर का सिंक्रोम करो। तो यस गाइस आज इनका सिंक्रोम करेंगे और सिर्फ़ इनका नहीं करेंगे, इन दोनों का भी करेंगे, जो कि हैं बजरकर बहीमत और पायरेट रिवाइजर। तो यस गाइस इन दोनों का सिंक्रोम करेंगे, इन दोनों का और इन दोनों का और करेंगे बैटल। तो चलो यार, बिना किसी टाइम वेस्ट के मैं सिंक्रोम करता हूँ। गाइस मैं जब तक सिंक्रोम करता हूँ, फटाक से यार वो लाल वाला बटन दबाओ और इस चैनल को करो सब्सक्राइब ताकि हम ऐसे ही और मोर वीडियोस ला सकें और ऐसे ही काफ़ी सारे अमेजिंग चीज़ें कर सकें। तो चलो गाइस वो आप देख लेना, वो आपका काम है, मैं अपना काम करता हूँ, ठीक है? तो चलो फटाक से करते हैं सिंक्रोम। तो गाइस ये खुल गया अपना Salamander, अब इफ्रित की बारी है। तो गाइस ये रहा अपना इफ्रित। और गाइस मैं एक और चीज़ बता दूं कि मैं क्या करने वाला हूं। तो गाइस बहुत लोगों ने बोला था जो कॉम्बो बने वो Salamander Ifrit बने, तो Salamander नीचे रखते हैं, इफ्रित ऊपर रख देते हैं। और गाइस एक और चीज़ बता दूं कि मैं इसका स्पिन ट्रैक और टिप पहले यूज़ करने वाला था, लेकिन अब इसके मूड में नहीं हूँ। और उसका रीज़न गाइस बस यही है कि ये स्टेडियम में बहुत स्क्रेप करता है ये टिप, तो ये टिप तो नहीं यूज़ करने वाले हैं हम, इसी का टिप ट्रैक यूज़ कर लेते हैं जो कि Salamander का है। और गाइस फेस बोल्ट मैं Salamander का यूज़ कर ले रहा हूँ क्योंकि मेटल फेस बोल्ट है, तो ऑब्वियसली एक्स्ट्रा वेट तो यहाँ देखने को मिलने ही वाला है। तो यस गाइस ये देखिए ये बन गया अपना एक कॉम्बो और बहुत ही गजब का हैवी होने वाला है, मैं उस पर भी आता हूँ। तो ये एक बन गया, अब इसको फटाक से ओपन करते हैं। ओके गाइस, और गाइस इसमें बनाते हैं हम लोग Behemoth Revizer, तो मैं रिवाइजर को ऊपर कर देता हूँ। और गाइस ट्रैक और टिप में हम लोग यूज़ कर लेते हैं ये डब्ल्यू डी के साथ Behemoth का ही ट्रैक टिप, क्योंकि डब्ल्यू डी यार बहुत गजब की है। और रिवाइजर का फेस बोल्ट डाल देता हूँ मैं इसमें, तो ये भी काफ़ी अच्छा कॉम्बो तैयार हुआ। इन पार्ट्स को हटा देता हूँ। तो गाइस ये देखिए अपना रहा Behemoth Revizer, काफ़ी गजब का कॉम्बो है। और गाइस इसके बारे में मैं जितना ही बोलूँ कम है। आप देखिए यार क्या गजब का कॉम्बो है, Salamander Ifrit, वाह मजा आ गया। तो गाइस ये देखिए क्या कॉम्बो है। तो यस गाइस बिना किसी टाइम वेस्ट के एक बार इनका वेट कर लेते हैं, फिर करते हैं इनका पांच पांच पॉइंट का बैटल, देखते हैं कौन जीतता है। तो ये आ गया मेरा वेइंग स्केल। और गाइस इन दोनों का वेट बहुत ज्यादा होने वाला है, ऑलमोस्ट एक डीबी बे के बराबर भी हो सकता है। चलो देखते हैं। तो गाइस Behemoth Revizer का वेट है 66.4 ग्राम, तो काफी अच्छा वेट है, ऑलमोस्ट एक डीबी बे के बराबर है। अब गाइस इसकी बारी है, ये तो किलर होने वाला है। चलो देखते हैं Salamander Ifrit. Oh my god guys 71.5 ग्राम, लगभग साढ़े इकहत्तर ग्राम का है गाइस, एक डीबी बे के बराबर वेट है, काफी गजब की बात है। और गाइस पे मेटल स्टोन फेस है तो ऑब्वियसली इसका वेट पाँच छह ग्राम तो ज्यादा होना ही है। दोनों ही बहुत हैवी कॉम्बो है, मुझे नहीं पता कैसे लॉन्च करूंगा, लेकिन चलो देखते हैं। ले आता हूँ स्टेडियम गाइस, करते हैं फटाक से इनका बैटल, देखते हैं कैसा होता है बैटल। तो गाइस अपना स्टेडियम सेटअप हो गया, हम तैयार हैं अपने पहले बैटल के लिए। तो मैं पहले क्या करता हूँ, ये Behemoth Revizer लॉन्च करता हूँ। So let it rip, let it rip.
और ये लोग बत्ती भी बुझाते हैं। और गाइस ये देखिए क्या मस्त मैच हो रहा है। और सच बोलूँ तो ये इसका वेट ज़्यादा है ना तो ये अच्छा अटैक करता है और इसके पास डब्ल्यू डी है तो बहुत अच्छा एक काउंटर अटैक टाइप का लॉन्च करता है, मज़ा आता है देख के। देखते हैं कौन जीतता है गाइस। मुझे लगता है Salamander Ifrit को जीतना चाहिए, बाकी गाइस देखते हैं। डब्ल्यू डी भी कम नहीं, डब्ल्यू डी का फ़ायदा होता है। और गाइस फाइनली अपना Salamander Ifrit जीत गया है, गजब की बात है। पहला पॉइंट Salamander Ifrit को, इस बार इसको पहले लॉन्च करते हैं। सो लेट इट रिप, काफी powerful launch, let it rip. ओहो हेड ऑन अटैक, क्या बात है। और गाइस ये कॉम्बो सच बताऊं तो फ्लैश सैजिटेरियो जैसा फील दे रहा है मेरे को। बाकी आप बताना कि आपको लग रहा है इस फ्लैश सैजिटेरियो जैसा है। और काफ़ी अच्छा कर रही है बहीमत और रिवाइजर की टीम। और गाइस इस बार रिवाइजर बहीमत ने बाजी मार ली है, पहला पॉइंट इनका भी हो गया। तो गाइस अभी दोनों का स्कोर है वन वन पॉइंट ईच। तो चलो देखते हैं आगे क्या होता है। तो मैं फिर से रिवाइजर को लॉन्च करता हूँ, let it rip, let it rip. ओहो, तो गाइस काफ़ी ज़्यादा अटैक पावर के साथ आए थे Salamander Ifrit, तो अटैक पावर के साथ बाहर भी चले गए। और मैं यही बोलूँगा यार कि ये ये भी बाहर गया, लेकिन ये बाद में बाहर गया। तो गाइस ये पॉइंट मिलता है ये बहीमत रिवाइजर टीम को, इनके हो गए दो पॉइंट, इसका भी एक ही है। अब अगला बैटल करते हैं। वैसे मेरा लॉन्च खराब था बट जीत जीत होती है, कोई नहीं guys. Next match, so let it rip, let it rip. और गाइस दोनों ही कॉम्बोज के पास अपना अपना एडवांटेज, एक का वेट ज़्यादा तो एक के पास डब्ल्यू डी है, तो आप कुछ कह नहीं सकते यार कौन जीत सकेगा। और सच बोलूँ तो यार डब्ल्यू डी का काउंटर अटैक भी बहुत अच्छा और बैलेंस भी बहुत अच्छा है। और मुझे लग रहा है वहीं पे ये अपना हैवी बे थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक क्रिएट कर रहा है, लेकिन देखते हैं गाइस क्या होता है। ओ बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन यार डब्ल्यू डी फिर से बैलेंस से बाजी मार ले गया। तो यस गाइस इसके हो गए तीन पॉइंट, ये अभी भी एक पे है, तो थोड़ा सा दुख ही करने वाली बात है, लेकिन कोई बात नहीं, कर लेंगे अपन battle. So let it rip. अब गाइस की बारी है, लेट इट रिप. ओ हो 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 हो, तो गाइस घन घोर बेइज्जती डब्ल्यू डी का पावर, तो इसलिए मैं डब्ल्यू डी यूज़ करता हूँ यार, डब्ल्यू डी के मज़े ही अलग। तो गाइस चार पॉइंट, इसका एक ही पॉइंट, बहुत बुरी बात है, पता नहीं कैसे क्या होगा। और लास्ट टाइम मैंने इस पे इफ्रित का टिप यूज़ किया था, वो तो बहुत ही गंदा परफॉर्म कर रहा था, वो प्योर अटैक टाइप था, लेकिन स्टेमिना बहुत बुरा था। तो गाइस इसका चार पॉइंट, इसका एक पॉइंट, बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं, लेकिन फिर भी अपना काम बैटल करना तो वो करेंगे। So guys let it rip. ओ भाई क्या लॉन्च है, let it rip, come on come on Ifrit. तो गाइस काफ़ी ज़्यादा वेट का फ़ायदा ले रहा है इफ्रित, लेकिन देखते हैं नॉकआउट कर पाएगा या नहीं। दोनों ही ऑफ बैलेंस होते हुए। नहीं इफ्रित जीतना पड़ेगा भाई तुमको।
और गाइस मेरे हिसाब से इस बार इफरित जीत गया है। तो यस गाइस इसका एक और पॉइंट हो गया, इसके चार थे, इसका दो पॉइंट हो गया, काफी अच्छा परफॉर्म किया। नेक्स्ट बैटल करते हैं फटाक से। So let it rip, let it rip. और बहुत ही गंदा लॉन्च, लेकिन कोई नहीं। अरे यार ये डब्ल्यू डी यार, डब्ल्यू डी यार बहुत खतरनाक है। तो गाइस कहते हुए दुख हो रहा है, लेकिन ये यार कॉम्बो गजब है यार, मतलब मजा आ गया सच में। मुझे लगा था ये हार जाएगा, लेकिन यार गाइस ये तो जीत रहा है, गजब कॉम्बो बन गया है। और ये तो कॉम्बो मतलब बोला था आप लोगों ने तो इसलिए बना दिया। और गाइस पे मैं इफ्रित का ट्रैक टिप भी यूज करके देखा था, वो भी कुछ खास अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था। मुझे लगता है इस पर कुछ custom combo tip track use करना पड़ेगा तब मजा आएगा। लेकिन गाइस ये तो मैं रैंडमली बना दिया और ये बहुत ओपी बन गया, वाओ। तो गाइस आप बताना आपको क्या लगता है इन दो कॉम्बोज के बारे में और इस वीडियो के बारे में कमेंट सेक्शन में। लेकिन गाइस आज के लिए इतना ही, मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ और हैप्पी ब्लेडिंग।